हे गाइस, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel the historical planet पर। आज मैं आप लोग के साथ उपस्थित हूँ जो है इतिहास की एक बुक, जो कि जो है इतिहास की भी बुक है, इतिहास को समझने की भी बुक है और कुल मिलाकर की सारा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस इन्हीं चीज़ों पर बुक डिपेंड होता है, जिसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो बात करते हैं भारतीय पुरालिपि एंड अभिलेख की, INDIAN PALAEOGRAPHY AND INSCRIPTIONS या एपिग्राफी। तो ये जो बुक है प्रोफेसर SN Roy की है, जो है प्राचीन भारतीय इतिहास या जो भी छात्र हैं जिन्होंने प्राचीन भारतीय इतिहास से एमए किया है या कर रहे हैं उनको पता होगा कि उनका जो है एक चैप्टर जो है INDIAN PALAEOGRAPHY का भी होता है और उसमें जो है किस प्रकार से हमें लिपियों को पढ़ना सिखाया जाता है और जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं जिसको हम एग्जाम में सॉल्व करते हैं। हालांकि ये जो बुक है ये हमारे किसी एग्जाम से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है एकेडमिक्स को छोड़ करके, बट मेरे पास थी और मैंने अपना एमए एंशिएंट इंडियन HISTORY में किया है, तो मुझे लगता है कि मुझे इस बुक पर भी बात करनी चाहिए। अगर किसी की रुचि हो किसी महाशय की भारतीय जो है लिपि शास्त्र को जानने की, किस प्रकार से ब्राह्मी, देवनागरी, खरोष्ठी, शारदा लिपि, ये सारी जो लिपियां हैं इनका क्या इतिहास रहा है और किस प्रकार से इनमें परिवर्तन हुआ टाइम टू टाइम अशोक से लेकर के आज के टाइम तक, तो उसके बारे में ये बुक हमें काफ़ी अच्छे से बताती है, तो उसके बारे में बात करते हैं। प्रोफेसर SN Roy जो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एंशिएंट HISTORY, HISTORY डिपार्टमेंट में जो है एचओडी रहे हैं और इनकी ये बुक काफ़ी फेमस है, काफ़ी अच्छे जो है पेलियोग्राफर रहे हैं। तो इनकी ये बुक है। बात करते हैं इस बुक के बारे में कि ये बुक कैसी है, कहाँ पे मिलती है और किस प्रकार से हम इसको यूज कर सकते हैं। ये बुक सबसे पहले बात शारदा पब्लिकेशन से जो है प्रकाशित होती पुस्तक भवन से और जो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में लगती है और इसी के आसपास मिलती है। ऑनलाइन भी इसकी कुछ साइट्स हैं जो इसको, जहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। वो सब खैर बात की बात है, पहले आप इसके, इस बुक के बारे में बताते हैं। पेज क्वालिटी इस बुक की ठीक है, फॉन्ट साइज भी ठीक है, तो आपको पढ़ने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, जैसा कि आप देख सकते हैं। मूल्य इस बुक का ढाई सौ रुपये है, लगभग ट्वेंटी परसेंट के करीब डिस्काउंट मिल जाता है हमको, तो ये हमको पड़ जाती है जो है दो सौ रुपये की, दो सौ बीस रुपये की। आराम से हम इसको मार्केट में परचेज़ कर सकते हैं। कंटेंट की बात करें तो आप इसका कंटेंट मैं आप लोग को खुद दिखाना चाहूँगा कि आप जो है इस बुक को देखिए और बताइए, समझ, समझिए कि जो है किस प्रकार से आपके लिए ज़रूरी हो सकती है और किस प्रकार से आप इसमें जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसका पहला चैप्टर है लिपि के प्राथमिक स्तर एवं वर्णमाला की पृष्ठभूमि। भारत में लेखन कला की प्राचीनता, कि किस प्रकार से भारत में जो है लेखन कला अस्तित्व में आई और कैसे जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा। तो उसके बाद ये चर्चा शुरू हो गई कि आखिर ये क्या है, किस प्रकार से इसको पूरे तरीके से कंप्लीट किया जाएगा और कौन-कौन सी और लिपियां हैं, उसके बारे में बात होने लगी भारत में। सेमिटिक लिपि, ब्राह्मी की उत्पत्ति कैसे हुई, जो है बास्ट्रोफेडन शैली जो है ब्राह्मी, उसके बारे में किस प्रकार से कौन-कौन से राइटर्स हैं उसके बारे में बात होती है। हालांकि बुक ब्राह्मी और जो है ब्राह्मी लिपि और जो है खरोष्टी के बारे में विशेषता बात करती है, लेकिन ब्राह्मी के बारे में ज़्यादा बात करती है। ब्राह्मी का सैंधव लिपि और ब्राह्मी मतलब उनसे तुलना करते हुए इस बुक के बारे में बताया जाता है। ब्राह्मी की उत्पत्ति विषयक मतों का सारांश एवं निष्कर्ष, जैसे कि अहमद हसन दानी हैं, राजबली पांडे हैं और गौरीशंकर हीराचंद ओझा हैं, इन सब राइटर्स के क्या मत रहे हैं लिपियों की उत्पत्ति के संबंध में, उसके बारे में इस बुक में भी काफ़ी अच्छे से बात की गई है। हाँ, और मौर्यकालीन ब्राह्मी की बात की गई है, मौर्यकालीन ब्राह्मी के अभिलेख कौन-कौन से हैं, प्रतिनिधि अभिलेख कौन-कौन से हैं, उसके बारे में भी ढेर सारी बात करते हुए बुक पूरी कंप्लीट होती है। आपको मैं दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते हैं। कुषाणकालीन ब्राह्मी, पुरातन ब्राह्मी, खरोष्ठी लिपि के बारे में, मौर्योत्तर काल की ब्राह्मी तथा प्रतिनिधि अभिलेख जो है, उत्तर क्षत्रपीय ब्राह्मी, इस प्रकार से एंशिएंट इंडियन HISTORY में जिस प्रकार से लिपि का विकास हुआ, इस स्क्रिप्ट का विकास हुआ, उसको लेकर के ये बुक हमें बहुत ही अच्छी जानकारी देती है। और कुटिल लिपि, नागरी लिपि, शारदा लिपि, ऐसे एक दो क्वेश्चन कभी एग्जाम में आ जाते हैं, लेकिन उसके लिए आप पूरी ये बुक पढ़े इतना नहीं ठीक है। आपको नॉर्मल जो बुक्स हैं पप्पू सिंह प्रजापति की, उपेंद्र सिंह की, उसके बारे में काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया गया है। अब बात करते हैं इस बुक के, ये आपको मैं दिखाना चाहूँ कुछ फिगर्स हैं इस बुक के, जिसमें कि आप जान सकते हैं कि वन मिनट किस प्रकार से लिपियों का अस्तित्व रहा और किस प्रकार से हमारे लिए ज़रूरी हो सकती हैं। गुप्तकालीन अभिलेखों में किस प्रकार से ब्राह्मी यूज की गई और खरोष्टी का क्या स्वरूप रहा, सॉरी ब्राह्मी का, उसके बारे में हविष्क के अभिलेखों में कौशाम्बी में बौद्ध अयागपट्ट जो पाए गए उस पर किस प्रकार से कौन से अक्षर को प्रतिनिधि अभिलेख थे, इसके बारे में ढेर सारी चर्चा इस बुक में की गई है। अगर अभिलेखों की बात करें तो देख लीजिए गिरनार का शिला अभिलेख है, जिसमें उन लिपियों का प्रयोग है और उसके बारे में पढ़ने के बारे में इस बुक में बताया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये सारे अभिलेख हैं। ये दिल्ली टोपरा का अभिलेख है। हालांकि कहीं कहीं प्रिंटिंग इस बुक की खराब है। रमणी देवी का जो लुम्बिनी का लघु स्तंभ अभिलेख है वो ये है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसको जो है पब्लिश किया था, तो उसकी जो कॉपी है जो है आप देख सकते हैं। तो ये रही इस बुक की बात। इस बुक की खामियों पे मैं खामियों पे मैं क्या बात करूं जो है इसके बारे में, क्योंकि ये कोई एकेडमिक से ही रिलेटेड बुक है। इसके इसके ऑप्शन में हमारे पास और भी बहुत सी बुक्स हैं जो अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। जैसे राजबली पांडे जी की बुक है प्राचीन भारतीय पुरा लिपि, गौरी शंकर हीराचंद ओझा जी की बुक है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे आगे चल के कभी अगर ज़रूरत पड़ेगी तो। तो ये इस बुक का कंटेंट है, आप इसको देख लीजिए।
अगर आपको एंशिएंट इंडियन HISTORY में कोई रुचि है, उसकी लिपियों के बारे में जानने में आपका कोई शौक़ है, तो आप जो है इसको देख सकते हैं। अदरवाइज़ जो है आपकी काम की चीज़ें बाकी पुस्तकों में मिल जाती हैं तो आप उसको भी देख सकते हैं। जो है इसको पर्सनली पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, यूजीसी नेट जेआरएफ के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। बस एक नॉलेज के लिए मेरे पास ये बुक थी तो मैंने सोचा आप लोग से इस बारे में बात कर ली जाए। काफ़ी अच्छी बुक है, अगर आप लोग इसको परचेस करना चाहते हैं तो लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो ये रहा हमारी जो है भारतीय पुरालिपि की सम से संबंधित किसी बुक का रिव्यू। और भी जो बुक है आवश्यकता पड़ने पर मैं उनका टाइम टू टाइम रिव्यू करता रहूँगा। हालांकि कुछ दिन तक अभी मैं फ्री हूँ तो ढेर सारे बुक्स के रिव्यू लगातार आते रहेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिए और ढेर सारी बुक्स के बारे में जानते रहिए कि कौन सी बुक किस प्रकार से हमारे काम आ सकती है। अगर आपको रुचि हो तो आप उसको परचेज़ कीजिए, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है बेवजह पैसे बर्बाद करने की। आप जो है एक नॉर्मल बुक से अपनी तैयारी करते रहिए और काफ़ी है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।